नारियल के तेल में बस दो चीज़ें मिलाकर लगा लीजिए, पूरे शरीर का रंग बिल्कुल गोरा और चमकदार हो जाएगा कि आप चौंक जाएंगे। कई बार उपटन भी हमारे शरीर पर रेडनेस कर देता है, बट ये जो रेमेडी है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त है, इतनी ज़्यादा असरदार है, ये skin पर कभी रेडनेस नहीं करती। ये आपकी skin को हमेशा सॉफ्ट हेल्दी करके रखेगी, बिल्कुल नुकसान नहीं देगी आपकी skin को, चाहे आपकी सेंसिटिव skin ही क्यों ना हो। skin के कालेपन को रिड्यूस करेगी। तो नारियल के तेल में अगर आप सोने से पहले ये दो चीज़ें मिलाकर अगर आप लगाएंगे, अप्लाई करेंगे, तो आपकी skin का कालापन जो बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है ये उसे कम कर देगी, टैनिंग को हटाएगी। धूप के कारण अगर आपकी त्वचा झुलस रही है, चमक नहीं रही है, तो प्लीज़ एक बार आप इस रेमेडी को ट्राई करके देखिएगा जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। नारियल तेल के अंदर कुछ चीज़ों को मिक्स करके ऐसा सॉल्यूशन जो कि आपकी बॉडी में स्पा की तरह काम करेगा और आपकी बॉडी में इतनी चमक आ जाएगी कि आपकी बॉडी में ये क्लींजिंग का काम भी करेगा, क्लीन क्लियर सॉफ्ट करेगा। मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा पिंपल्स निकलते हैं तो भी आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपकी skin बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है और कुछ भी ये आपको नुकसान नहीं देने वाली है, तो ये रेमेडी इतनी ज़्यादा नेचुरल है कि आपकी skin को बिल्कुल भी ये नुकसान नहीं देगी। ये skin को सॉफ्ट कर देगा, स्मूथ कर देगा, वाइटन कर देगा, बिल्कुल नेचुरल है और पाँच मिनट के अंदर बन जाता है। तो let's get started. तो सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके चैनल को बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए बता देती हूँ कि हमें क्या-क्या चाहिए। इसके लिए सबसे पहले
आप एक बोल ले लीजिए।
और फिर मैं बताती हूँ कि कैसे हमें ये सॉल्यूशन बनाना है, कैसे यूज़ करना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको चाहिए नारियल का तेल। नारियल का तेल मैं ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून। जैसा कि आप देख सकते हैं एक चम्मच मैंने ले लिया है कोकोनट ऑयल। अच्छा, नारियल के जो तेल होता है ये हमारी skin के लिए बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं इसके अंदर। ये हमारी skin को हाइड्रेट तो करता ही है, मॉइस्चराइज़र का भी काम करता है और साथ ही साथ skin में glow बढ़ाने का भी काम करता है। एंड then मैंने एक टेबल स्पून ले लिया है नारियल का तेल। और दूसरा हमें हमें चाहिए जो लेना है वो है कच्चा दूध यानी रॉ मिल्क। कच्चा दूध हमारी skin में क्लींजिंग का बहुत अच्छा काम करता है एंड आपको यहाँ पर कच्चे दूध का ही इस्तेमाल करना है।
कच्चा दूध हमारी skin के लिए इसलिए भी अच्छा होता है क्योंकि ये हमारी skin से पॉल्यूशन, डर्ट, गंदगी को रिमूव करता है। ये टैनिंग का काम करता है, कॉम्प्लेक्शन को साफ़ करता है। तो यहाँ पर हमने दो चम्मच कच्चा दूध ले लिया है। अभी हमें इसे अब हमें इसमें ऐड करना है एलोवेरा जेल। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, आप पत्ती वाला एलोवेरा यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने अभी तो यहाँ पे आप कोई सा भी एलोवेरा यूज़ कर सकते हैं, पत्ती वाला भी और जो ट्यूब में मार्केट में मिलता है वो भी। ओके, वैसे आप मार्केट वाला एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक चम्मच ले लें एलोवेरा जेल। अब इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आपको इससे आपको इसे रात में सोने से पहले फुल बॉडी पर मसाज करनी है इसकी। और ये इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि ये आपको आपकी skin को तीन से चार दिन में ही लाइटन कर देगी। glow तो इतना ज़्यादा बढ़ा देगी कि आपको भी हैरानगी होगी अपनी skin की glow को देखकर, क्योंकि इसमें मैंने जितनी भी चीज़ें ऐड की हैं ऑलमोस्ट, जैसे रॉ मिल्क आपकी skin को क्लीन करेगा और अदर जो हमने जो टू इंग्रेडिएंट्स कोकोनट ऑयल और एलोवेरा ऐड किया है, ये आपकी इसमें skin में glow को ऐड कर देगा। बस हमें इस रेमेडीज़ में मिक्सिंग बहुत अच्छी तरह करनी है, इसे एक क्रीम की कंसिस्टेंसी में ले आना है। तो ये देखिए जो हमारी क्रीम है कुछ इस तरह से तैयार हो जाएगी। व्यूअर्स, इस क्रीम को ना आप फ्रीज़र में ना आप तीन से चार दिन के लिए बड़े आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। बट अगर आप फ्रेश बनाना चाहते हैं तो बना लीजिए, क्योंकि ये सिर्फ तीन चीज़ों के साथ मिलकर बन जाती है। आप इसे अपनी फुल बॉडी पर, एल्बोज़ पर, लेग्स पर आपको अप्लाई करने का तरीका मैं बता देती हूँ, जो इस तरह से है कि इसे पूरी बॉडी पर, एल्बो, लेग्स पर, फेस पर अच्छे से अप्लाई करके मसाज करना है। सबसे अच्छी बात यह है कि आपको वेट नहीं करना है वॉश करने के लिए, बस आपको मसाज करना है। और जब तक ये आपकी बॉडी में डीपली एब्जॉर्ब नहीं हो जाती तब तक इसे मसाज करते रहें। जब आप इसे यूज़ करेंगे तो टैनिंग धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगी। मसाज के बाद इसे नॉर्मल पानी से धो लें या टिश्यू पेपर से अच्छे तरीके से पोंछ लें। बस एक बात का आपको ध्यान रखना है, सात दिन तक आपको इसे लगातार यूज़ करना है, बट आप इसे रेगुलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिर इससे आपकी skin चांद की तरह चमक जाएगी, ये मेरी गारंटी है। इसे यूज़ करने के बाद आपको पार्लर जाने जाकर मतलब फेशियल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्टिव है कि एक बार ज़रूर आप इसे ट्राई करके देखें। ये होम बेस्ड नाइट क्रीम। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.